बारतिय रेल्वे जल्द ही यात्री किराएं में बडोतरी कर सकता है रेलवे बोर्ड को इसको लेकर मंजुरी मिल छुकी है इसके लिए रेल अधिकारियों के बीच फाइल पर मंथन शुरू हो चुका है सुत्रों के मुताविक रेलवे सब अर्बन टेनों के लेकर मेल एक्सप्रेस से हर क्लास के किराय में बडोतरी करने जा रहा है यह बडोतरी पांच पैसे प्रति किलो मिटर से लेकर 40 पैसे प्रति किलो मिटर तक हो सकती है इस तरह से रेलवे के हर क्लास के किराय में 15-20 फिस्दी तक इजाफा हो जाएगा इस बड़े हुए किराय को एलान दिसंबर के अंत तक होने की संभावना है जबकि बड़ा किराया एक फरवरी 2020 से लागू हो सकता है रेलवे ने पिछली बार साल 2014 में उस वक्त नई सरकार बनाने के बाद किराय में करीब 15% की बड़ोतरी की थी मुझूदा समय में रेलवे में लागत से ओस दम 43% कम किराय मसूला जाता है अलग-अलग क्लास की अलग-अलग बात करें तो रेलवे को सब अर्बन ट्रेनों के किराय पर करीब 64% का नुकसान ठाना पड़ता है जबकि 9 सब अर्बन ट्रेन के सवारी डिबो पर 40% का नुकसान होता है वहीं AC पर करीब 24% का नुकसान और AC2 पर करीब 27% का नुकसान होता है स्लिपर क्लास से करीब 24% का नुकसान और चेयर कार से करीब 16% का नुकसान होता है रेल्वे को केवल AC3 क्लास के सवारियों को ढोने में फाइदा होता है जो की करीच साथ विस्ती का फाइदा होता है इसी हफ़े C.A.Z. ने अपनी रिपोर्ट में रेल्वे के आर्थिक हालात पर चिंता जताई थी जे बीटी बैंक्वेट एंटरप्राइज एसी ही लेटेस को बहें पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घंने बाद